अभी डिस्कस करते हैं concept of area as a vector, ठीक है ना। अभी तक आपने जो भी देखा होगा उसमें एरिया स्केलर क्वांटिटी होती है, ऐसा कुछ पढ़ा होगा, लेकिन एरिया को हमें अभी यहाँ पे वेक्टर के जैसा ट्रीट करना है। वो क्यों करना होता है? क्योंकि अगर ऐसा हम करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें सिंप्लीफाई की जा सकती है। हमने अभी तक इलेक्ट्रिक फील्ड को कैलकुलेट कैसे करते हैं वो देखा बाय यूजिंग कूलम्ब्स लॉ, लेकिन कूलम्ब्स लॉ की भी अपनी कुछ लिमिटेशंस है, उसके ऊपर ओवरकम करने के लिए गॉस थ्योरम यूज किया जाता है। अभी थोड़े टाइम के बाद आप देखोगे कि गॉस थ्योरम यूज करके हम लोग कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस को कैसे सिंप्लीफाइड तरीके में कर सकते हैं। तो अगर वो नहीं होता तो फिर वही इलेक्ट्रिक फील्ड को कैलकुलेट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता था। तो यहाँ पे हम लोग क्या कंसिडर करने वाले हैं, एरिया को वेक्टर के जैसा ट्रीट करके हम लोग सिचुएशंस को हैंडल करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं area as a vector quantity. Suppose मेरे पास कोई भी एक एरिया है, ठीक है, तो यहाँ पे मोस्टली जो बात होगी वो टू डायमेंशनल फिगर के बारे में बात होगी। तो सपोज मेरे पास यहाँ पे ऐसा एक कोई भी एक पोर्शन है जो एक प्रॉपर हो भी सकता है, स्क्वायर हो सकता है, सर्कल हो सकता है, या फिर कोई भी एक non uniform kind of area हो सकता है। तो अगर ऐसा है non uniform kind of a shape I am talking about, anyways, तो ऐसा अगर मेरे पास है तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि वेक्टर ड्रॉ करना है वो सरफेस के सेंटर से जो बाहर की तरफ जाएगा। एन रिप्रेजेंट करता है यूनिट वेक्टर। सो अगर हम लोग ये छोटा सा एरिया कंसिडर करते हैं जिसको हम लोग डेल्टा एस से रिप्रेजेंट कर रहे थे, तो जो एरिया वेक्टर होगा वो आउटवर्ड डायरेक्शन में होगा। Therefore delta S vector is equals to N cap delta S, है ना। तो एन कैप का जनरल वैल्यू क्या होता है, वेक्टर अपॉन इट्स मैग्नीट्यूड होता है ना। तो delta S vector is given by N cap delta S. तो ये हो गया पहला इक्वेशन। सिमिलरली अभी तो ये यूनिफॉर्म था, मतलब सब डायमेंशंस इसके परफेक्ट थे, लेंथ सेम था, अगर ऐसा कुछ है तो ठीक है। अगर यहाँ पे अगर लेंथ भी कुछ सेम नहीं है और कोई भी एक आर्बिट्री छोटा सा एरिया अगर आप ले रहे हो तो वो स्पेसिफिक केस में भी delta S equal to N cap delta S से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। यहाँ से एक छोटा सा एरिया कंसिडर किया हमने और एक वेक्टर ड्रॉ किया जो आउटवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। एन कैप रिप्रेजेंट करता है unit vector, so delta S vector equal to N cap into delta S. तो ये बन गया मेरा एरिया वेक्टर से रिलेटेड बेसिक डायग्राम। अभी देखते हैं ये है क्या, एक्सप्लेनेशन एक पॉइंट है इसमें। So it is a vector, area vector is a vector associated with every area element. Element मतलब एक छोटा सा पोर्शन आपको लेना होता है। ये कैसे करते हैं हम लोग आगे जब भी गॉस लॉ और उसके एप्लीकेशंस पढ़ेंगे तभी और अच्छे से बताऊंगा। फिलहाल तो ये जस्ट एक बेसिक आइडिया आप समझ लो। Element of a closed surface, so it is always directed outward normal, है ना। तो यहाँ पे देखो ये जो सरफेस है पूरा का पूरा अंदर से भरा हुआ है, क्लोज्ड है, है ना। So delta S vector is equal to N cap delta S. Okay, तो ये हो गया एरिया वेक्टर के बारे में एक बेसिक इंफॉर्मेशन।